हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक ऐसे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है और बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन उनको इसके बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है। और बहुत सारे लोग इसका ऑलरेडी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं उनमें से लगभग 80% लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं, इसलिए एज ए रिजल्ट वो अपना ट्रेड लॉस में ख़त्म करते हैं। तो यहाँ पे हम जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो है आपका scalping trading strategy. तो सबसे पहले हम समझेंगे कि ये scalping trading strategy होता क्या है। उसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे आपको scalping trading strategy करते समय किन किन बातों का ध्यान में रखा जाता है और उसके बाद हम लाइव मार्केट में आपको बताने जा रहे हैं कि आप scalping trading strategy के बेसिस पे कैसे ट्रेड कर सकते हैं, वो भी लाइव मार्केट में। तो इसलिए अगर आप नया ट्रेडिंग स्ट्रेटजी सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। तो यहाँ पे मैं आपको लाइव चार्ट पे इसका ट्रेडिंग बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको थोड़ा बहुत समझना पड़ेगा कि scalping trading strategy होता क्या है, scalping trading हम कैसे करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम scalping trading के ऊपर फोकस करें तो यहाँ पे हम स्मॉल प्राइस एक्शन के बेसिस पे यहाँ पे हम ट्रेड लेते हैं और यहाँ पे हमारा फोकस रहता है स्मॉल प्रॉफिट के ऊपर। हम मल्टीपल टाइम्स स्मॉल प्रॉफिट लेते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ जो सबसे ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे हमारा एक स्ट्रिक्ट एग्जिट पॉइंट होना चाहिए। स्ट्रिक्ट एग्जिट पॉइंट की बहुत ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? क्योंकि अगर हम यहाँ पे 10 बार मल्टीपल टाइम्स प्रॉफिट कमा लिए और इलेवेंथ टाइम में यहाँ पे अगर मेरा बड़ा नुकसान हो गया तो जितना हम 10 बार में प्रॉफिट कमाएं वो सारा लॉस एक ही बार में ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे हमें एक स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी होना ज़रूरी है। तो चार्ट पे आने से पहले हमें एक और चीज़ के ऊपर फोकस करना पड़ेगा कि scalping trading करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान में रखना है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो ध्यान रखना है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको scalping trading strategy use करना है इंडेक्स में या नहीं तो ट्रेंडिंग स्टॉक्स में, यानी जहाँ पे हमें मूवमेंट ज़्यादा देखने को मिलता है, जहाँ पे हमें वॉल्यूम ज़्यादा देखने को मिलता है, वहीं पे ये स्ट्रेटजी यूज़ करना है। अदरवाइज लो वॉल्यूम स्टॉक्स में करेंगे तो आपको कुछ प्रॉफिट नहीं होगा, अल्टीमेटली आपका नुकसान में ही जाएगा। तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ इंडेक्स यानी निफ्टी और बैंक निफ्टी में करना है, या नहीं तो लिक्विड स्टॉक्स जहाँ पे वॉल्यूम हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। दूसरा पॉइंट जो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि scalping trading बेस्ट काम करता है सिर्फ और सिर्फ ट्रेंडिंग मार्केट में, यानी जब आपका मार्केट एक ट्रेंड पकड़े हुए है तभी आपका बेहतरीन काम करता है, चाहे वो आपका अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, कोई भी ट्रेंड में मार्केट आपका होना चाहिए तब ये स्ट्रेटजी बेहतरीन काम करता है, तब इसका एक्यूरेसी लेवल आपका लगभग 80 टू 90% रहता है। रेंज बाउंड मार्केट में इसका एक्यूरेसी लेवल उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। तीसरा पॉइंट जो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि ये आपको हॉट स्टॉक्स और ब्रेकआउट स्टॉक्स में ही करना है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, वैसा स्टॉक्स फाइंड करना जहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला और हम लोग रेगुलर बेसिस पे आपको ब्रेकआउट स्टॉक्स के ऊपर वीडियो बनाते रहते हैं और हमारे Twitter हैंडल पे भी आप ब्रेकआउट स्टॉक्स के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो ये जो ट्रेड लेना आपको सिर्फ और सिर्फ हॉट स्टॉक्स और ब्रेकआउट स्टॉक्स में लेना। तीसरा पॉइंट ये चीज़ आपको ध्यान में रखना। फोर्थ पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे आपका एक स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी होना चाहिए, क्योंकि अगर आप मल्टीपल टाइम्स प्रॉफिट बना लेंगे और आपके पास स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी नहीं होगा तो आपका जितना भी प्रॉफिट बनाया हुआ है वो एक ट्रेड आपका वो प्रॉफिट सारा का सारा खा सकता है। तो इसलिए तो यहाँ पे आपका स्मॉल स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी भी होना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट जो यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको वैसे ब्रोकर की तरफ जाना है जो कि आपको कमीशंस कम ले रहे हो, क्योंकि यहाँ पे हम छोटे-छोटे प्रॉफिट के लिए जा रहे हैं और मल्टीपल टाइम ट्रेड करेंगे। तो अगर आपका ब्रोकरेज चार्ज ही ज़्यादा हो जाएगा तो ओवरऑल आप प्रॉफिट नहीं बना पाओगे, जो भी प्रॉफिट आएगा वो आप एज अ ब्रोकरेज पे कर दोगे। तो इसलिए हमें वैसे ब्रोकरेज फॉर्म को चूज़ करना है जहाँ पे ब्रोकरेज काफ़ी कम हो। तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा कौन-कौन से फॉर्म है जहाँ पे ब्रोकरेज काफ़ी कम लगते हैं। सिक्स पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है कि जिस भी ब्रोकर को हम चूज़ कर रहे हैं उसका चार्टिंग प्लेटफॉर्म भी काफ़ी एडवांस होना चाहिए। अगर चार्टिंग प्लेटफॉर्म एडवांस नहीं है तो फिर हम इस स्ट्रेटजी का सही इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो ये जो छः पॉइंट है, ये छः पॉइंट आपको ध्यान में रखना है और ये छः पॉइंट को ध्यान में रखते हुए अगर आप scalping trading strategy का इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने ट्रेड को काफ़ी हद तक प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो चलिए अब लाइव चार्ट पे चल के इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को समझने की कोशिश करते हैं। लाइव मार्केट में आपको बताता हूँ किसके बेसिस पे आप ट्रेड सेटअप कैसे तैयार कर सकते हो और कैसे ट्रेड ले सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट अभी ओपन ही हुआ है, 9:17 हो रहा है और ये मार्केट ओपन हुआ आपको 8 अप्रैल वाला डेट को, यानी 8 अप्रैल 2022 को मार्केट अभी जस्ट ओपन हुआ है, कुछ मिनटों ही हुआ। और यहाँ पे देख सकते हैं हम निफ्टी के 3 मिनट के टाइम फ्रेम को यूज कर रहे हैं। अब आपका यहाँ पे क्वेश्चन होगा कि हम लोग क्या टाइम फ्रेम यूज करें। तो अगर आप scalping trading strategy के ऊपर जा रहे हैं तो आप मैक्सिमम 3 मिनट या फिर 5 मिनट, 5 मिनट से आपको ऊपर नहीं जाना है। 5 मिनट, 3 मिनट या फिर आप चाहो तो 2 मिनट या फिर 1 मिनट का भी टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो। 5 मिनट से नीचे आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो। मैक्सिमम जो टाइम फ्रेम आपको यूज़ करना वो करना है आपका 5 मिनट का। तो यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट ओपन हुआ है और यहाँ पे हम कुछ टाइम वेट करेंगे, यानी पहला 5 से 10 मिनट वेट करेंगे, मार्केट को एक ट्रेंड पकड़ने देंगे और उसके बाद यहाँ पे हम अपना scalping trading strategy का जो 6 पॉइंट आपको बताया था वो 6 पॉइंट हम यहाँ पे अप्लाई करके अपना ट्रेड सेटअप तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि यहाँ पे हमने जो कैंडलस्टिक लिया है वो आपका हिकानेशी कैंडलस्टिक लिया है। Zerodha के काइट प्लेटफॉर्म पे जाओगे और कैंडलस्टिक यहाँ पे दिख रहा है, इस पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपको डिफरेंट टाइप ऑफ कैंडलस्टिक दिख जाएगा और यहाँ पे आपको हिकानेशी कैंडलस्टिक पे जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी इस्तेमाल करना है। देख सकते हैं अभी आपका फर्स्ट दो कैंडलस्टिक फॉर्म हो गया। हम पहला 3 कैंडलस्टिक फॉर्म होने देंगे, यानी मार्केट को 10 मिनट तक थोड़ा सा सेटल हो जाने देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग स्ट्रेटजी इस्तेमाल करेंगे। चलिए कुछ देर हम इंतजार करते हैं और मार्केट सेटल होता है, उसके बाद हम आपसे दो तीन मिनट बाद आपसे मिलते हैं जब हमें यहाँ पे अपना TRADING STRATEGY लेना है तब। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 9:23 हुआ है, यानी मार्केट ओपन हुए लगभग 8 से 10 मिनट हो गया और यहाँ पे आपका तीन कैंडल का फॉर्मेशन हो गया। अब तीसरा कैंडल क्या है, रेड बन रहा है। उससे पहला दो ग्रीन कैंडल था, तीसरा रेड कैंडल बन रहा है, यानी यहाँ तक अभी हमें मार्केट टोटली कंफ्यूज कर रहा। अब अगला कैंडल जो भी बनेगा, अगर ये अगला कैंडल ग्रीन बनता है तो यहाँ पे हम पॉजिटिव साइड की तरफ जाएंगे और इसके बाद अगला कैंडल अगर आपका रेड बनता है तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। तो देखते हैं ये कैंडल को यहाँ पे हम क्लोज होने देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि अगला कैंडल क्या बन रहा है। उसके बाद यहाँ पे अपना TRADING STRATEGY अप्लाई करेंगे, यानी SCALPING TRADING STRATEGY के बेसिस पे यहाँ पे हम छोटे-छोटे प्रॉफिट के लिए जाएंगे और हमारा यहाँ पे एक परफेक्ट और स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी भी यहाँ पे बन के तैयार है। और यहाँ पे हमने ये जो ट्रेड लिया है ये आपका इंडाइसिस में ट्रेड लिया है, क्योंकि इंडाइसिस में आपको हमेशा अच्छा खासा वॉल्यूम देखने को मिल जाएगा। अब देखिए तीसरा कैंडल आपका क्लोज हो गया है, रेड कैंडल। अब चौथा कैंडल को यहाँ पे हम क्लोज होने देते हैं और चौथा कैंडल जैसे ही एक रेड बनेगा तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और उसके बाद ग्रीन बनता है तो बाई साइड की तरफ जाएंगे। तो इसी तरीके से आपको तीन कैंडल तक वेट करना है। तीन कैंडल तक अगर आपको कोई स्ट्रेटजी ऑलरेडी मिल जाता है, चाहे वो अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, तो आप ऑलरेडी जा सकते हैं। यहाँ पे मुझे कोई ट्रेंड नहीं मिल रहा है, इसलिए यहाँ पे हम वेट करें और फोर्थ कैंडल आपका देख रहे हैं ऑलमोस्ट ग्रीन बनता हुआ जा रहा है। तो यहाँ पे हम जो जाएंगे वो सेल साइड की तरफ अभी जाना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। और आप लेवल देख सकते हो 17,675 यानी 680 के करीब ये आपका ट्रेड सेटअप तैयार हो रहा है। तो यहीं पे हम अब क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे, क्योंकि ये जो चौथा कैंडल है वो भी आपका ऑलमोस्ट क्लोज होने वाला है। या फिर हम नेक्स्ट कैंडल का भी वेट कर सकते हैं और ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो एंट्री पॉइंट होगा वो होगा आपका 17,670 के करीब ट्रेड लेंगे। अगर हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाते हैं तो, अगर ये रेड कैंडल बनता है तो ऑलमोस्ट आपका रेड कैंडल हो ही गया। अब ये कैंडल को ग्रीन होने के चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम 17,670 के लेवल पे सेल करेंगे फॉर स्मॉल प्रॉफिट। अब यहाँ पे हमारा स्ट्रेटजी क्या है, अब देखिए रेड कैंडल बना है तो यहाँ पे हम सेल करेंगे और अगला जब तक ग्रीन कैंडल नहीं बनता है तब तक हम अपना पोजीशंस को कैरी करेंगे। जैसे ही ग्रीन कैंडल बनेगा हम अपना पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। देखिए अब यहाँ पे इसको ग्रीन कैंडल बनने के चांसेस ऑलमोस्ट ख़त्म हो ही गए, तो यहाँ पे हम पोजीशंस अब हम अपना ले लेते हैं। 17,670 पे यहाँ पे हम अपना सेल पोजीशंस एग्जीक्यूट कर दिए, यानी यहाँ पे हमने अपना पहला ट्रेड सेटअप तैयार कर लिया है। और पहला ट्रेड सेटअप तैयार करने के बाद देखते हैं कि हमें यहाँ पे अल्टीमेटली कितना पॉइंट का प्रॉफिट हुआ है। इस कैंडल को हम थोड़ा सा और वेट करते हैं और क्लोज होने देते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका फोर्थ कैंडलस्टिक फॉर्म हो गया और हमने ऑलरेडी सेल पोजीशंस ले लिया था 17,670 के लेवल पे। तो यहाँ पे हमारा सेल पोजीशंस एक्टिव हो गया और जो कैंडल हमें सेल पोजीशंस दिया था उस कैंडल के हाईएस्ट पॉइंट को यहाँ पे हम क्या करेंगे, as a stop loss use करेंगे, यानी वो हमारा एग्जिट पॉइंट हो जाएगा। वहाँ पे अगर मार्केट आता है तो हम एग्जिट करेंगे, नहीं तो मार्केट जैसे ही आपका ग्रीन कैंडल फॉर्म करता है और क्लोज देता है ग्रीन कैंडल में, तो हम अपना पोजीशंस एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं कि हमें कितना पॉइंट मिलता है पहले ट्रेड से।
तो यहाँ पे हम छोटे-छोटे प्रॉफिट के लिए जाएंगे, ज़्यादा लंबा प्रॉफिट के लिए यहाँ पे हम नहीं जाएंगे। और हमारा दोनों तरफ जो एग्जिट स्ट्रेटजी है दोनों बन के एकदम तैयार है। और जैसे जैसे कैंडल आपका रेड फॉर्म होता जाएगा, स्टॉप लॉस ट्रेल करके प्रीवियस कैंडल के हाईएस्ट पॉइंट पे लाते रहेंगे। अभी हमारा इस कैंडल के हाईएस्ट पॉइंट पे स्टॉप लॉस है, ये कैंडल जैसे ही क्लोज होगा तो यहाँ पे हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके ले आएंगे, यानी स्टॉप लॉस हमारा जो बाइंग प्राइस है उससे नीचे आ गया, यानी अब हमें यहाँ पे कोई नुकसान होने वाला नहीं है अगर ये कैंडल क्लोज हो जाता है तो। उसके बाद जैसे ही आपका ग्रीन कैंडल बनेगा हम अपना पोजीशंस को एग्जिट करने के बारे में सोचेंगे, यानी हम अपना पोजीशंस एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पे हम वेट करते हैं और देखते हैं आइदर मेरा स्टॉप लॉस हिट करता है या फिर ग्रीन कैंडल बनता है तो हम अपना पोजीशंस एग्जिट करेंगे और देखते हैं कि कितने पॉइंट में अपना पोजीशंस हम एग्जिट करेंगे। तो मिलते हैं कुछ मिनटों के बाद। अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा आपका 9:40 करीब, यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं, टाइम आपका 9:40 करीब हो रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपका ऑलमोस्ट ग्रीन कैंडल फॉर्म होने ही वाला है। और अभी प्राइस चल रहा है 17,655 करीब, यानी यहाँ पे अपना पोजीशंस हम एग्जिट करेंगे, यानी यहाँ पे हम अपना 15 पॉइंट का प्रॉफिट लेंगे और यहाँ से हम अपना एग्जिट हो जाएंगे, रफू चक्कर हो जाएंगे। यानी पहला जो ट्रेड हमने scalping trading के बेसिस पे लिया था उसमें हमने ऑलमोस्ट 15 पॉइंट्स कमाया है। और यहाँ पे कैंडल स्टिक थोड़ा सा कमज़ोर हो रहा, यानी जो रेड कैंडल था वो आगे टाइम आने वाले टाइम में धीरे धीरे कमज़ोर हो रहा, तो उसका हम ज़्यादा वेट नहीं करेंगे और हम यहाँ पे 15 पॉइंट का प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे। हमने 670 के लेवल पे वेट किया था, 670 के लेवल पे सेल किया था और यहाँ पे हम जो बाई करेंगे वो करेंगे 17,655 के प्राइस पे यहाँ पे हम बाई करेंगे, यानी यहाँ पे मुझे ऑलमोस्ट 15 पॉइंट्स का प्रॉफिट पहले ट्रेड में मिला है। और देख सकते हैं ये कैंडल आपका ऑलमोस्ट ग्रीन कैंडल में ही क्लोजिंग होने वाला है। और जैसे ये ग्रीन कैंडल में क्लोजिंग होगा हम अपना पोजीशंस पहला एग्जिट करेंगे और वापस से हम बाई करेंगे। यानी यहाँ पे हमें दो कॉल लेना है। सबसे पहला बाई करके पुराने कॉल को एग्जिट करेंगे और उसके बाद ग्रीन कैंडल फॉर्म होते ही हम एक फ्रेश बाई कॉल लेंगे, यानी बाई पोजीशंस लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पे बाइंग लेवल था वो था 17,655 के लेवल पे, यानी इस लेवल पे हमने बाई किया था। और स्टॉप लॉस हम इस कैंडल स्टिक के लोएस्ट पॉइंट पे रखेंगे और टारगेट प्राइस क्या होगा आपको ऑलरेडी पता है, जब तक रेड कैंडल फॉर्म नहीं होगा तब तक पोजीशंस को एग्जिट नहीं करेंगे। आइदर मेरा स्टॉप लॉस हिट करे या फिर आगे आने वाले टाइम में जब भी यहाँ पे रेड कैंडल फॉर्म होगा हम अपना पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। जैसे हमने सेल साइड की तरफ लिया था, रेड कैंडल बना था, सेल साइड की तरफ गए थे, जैसे ही ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ पोजीशंस को हमने एग्जिट किया और उसके साथ साथ एक फ्रेश बाय पोजीशंस लिया। अब बाय पोजीशन हटेगा कब, जब आपका रेड कैंडल फॉर्म होगा या फिर हमारा स्टॉप लॉस हिट करेगा। तो आपसे कुछ मिनट बाद वापस से मिलते हैं जब ये आपका इधर हमारा स्टॉप लॉस हिट करता है या फिर ऊपर में रेड कैंडल फॉर्म होता है। तो, तो यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं 9:44 हो रहा है और ये जो कैंडल है हमने जिस कैंडल पोजीशंस लिया था उसका अगला कैंडल यहाँ पे रेड बनने जा रहा है और इसका लेवल है आपका सिक्स फिफ्टी थ्री के करीब। तो हमने जो पोजीशंस लिया था थोड़ा और वेट करेंगे और यहाँ पे हम पोजीशंस को हम सेम लेवल पे एग्जिट करना चाहेंगे, यानी लॉस में ही हम यहाँ पे निकलना चाहेंगे। मैंने आपको पहले ही बोला था कि हमारे पास एक स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी होना चाहिए। उस एग्जिट स्ट्रेटजी के बेसिस चाहे मुझे नुकसान हो या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट हो, लेकिन हमारा एग्जिट स्ट्रेटजी काफ़ी स्ट्रिक्ट होना चाहिए और उसको हम फॉलो करेंगे एनी how. अगर आप scalping trading strategy के बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं तो, तो यहाँ पे हम 17,653 के करें या नहीं तो 17,650 के लेवल पे ही अपना पोजीशंस को एग्जिट कर देंगे। मतलब यहाँ पे मुझे दूसरे ट्रेड में 5 पॉइंट्स का नुकसान हुआ है और पहले ट्रेड में 15 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था। तो ओवरऑल यहाँ पे अभी भी हम 10 पॉइंट के प्रॉफिट में दो ट्रेड के बाद। उसके बाद वापस से हम क्या करेंगे, 17,650 के लेवल पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, वापस से एक फ्रेश सेल पोजीशंस लेंगे। यानी पहले ट्रेड के बाद जहाँ भी हम पोजीशंस अपना एग्जिट करेंगे उसके साथ साथ हम यहाँ पे एक और ट्रेड लेंगे, सेल साइड की तरफ हो या फिर बाई साइड की तरफ हो। हमें एक टाइम पे दो ट्रेड लेना, पहले पोजीशंस को एग्जिट करना और दूसरा एक नया पोजीशंस बनाना है। तो यहाँ पे हमने पहले पोजीशंस को एग्जिट किया 17,650 के लेवल पे। तो यहाँ पे हम निगेटिव साइड की तरफ ज़्यादा ही पॉइंट ले रहे हैं ताकि आपको एक्यूरेसी लेवल फाइंड करने में और आसानी हो, क्योंकि हम जो वीडियो में दिखाएंगे और अगर आप लाइव मार्केट में ट्रेड करोगे तो आपको उससे ज़्यादा ही एक्यूरेसी लेवल मिलेगा। तो यहाँ पे वापस से हम आपको कुछ मिनटों बाद मिलते हैं। उससे पहले आपको बता देते हैं कि ये जो पॉइंट है, जो रेड कैंडल फॉर्म किया था उसका हाईएस्ट पॉइंट जो होगा, उसका जो हाई होगा वो एसएल हो जाएगा और फिर अगला ग्रीन कैंडल फॉर्म होने के बाद हम अपना पोजीशंस एग्जिट करेंगे या नहीं तो ये जो स्टॉप लॉस है वो हिट करेगा। तो कुछ मिनटों बाद मिलते हैं आपसे, आइदर ये स्टॉप लॉस हिट करेगा या फिर अगला ग्रीन कैंडल बनाएगा, तब यहाँ पे हम अपना पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। इसके बाद देखिए टाइम आपका 9:59 ए एम हो रहा है, लगभग 10 बज गए और यहाँ पे ग्रीन कैंडल आपका फॉर्म होने जा रहा है। तो हमने जो सेल किया था यहाँ पे 17,650 के लेवल पे सेल किया था, तो यहाँ पे हम चाहेंगे कि हमें कुछ ना कुछ पॉइंट मिल जाए, इसलिए यहाँ पे हम एटलीस्ट 17,645 के लेवल पे सेल करेंगे, यानी एटलीस्ट मुझे ब्रोकरेज पॉइंट भी मिल जाए। और देखिए उस पॉइंट पे आ भी गया, यानी इस पोजीशन से भी मुझे 5 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। तो इस प्रॉफिट को यहाँ पे हम काउंट नहीं करते हैं, इसको हम 2-3 पॉइंट ही लेते हैं, क्योंकि 2-3 पॉइंट हमारा ब्रोकरेज के रूप में भी चला जाता है। और आपको यहाँ पे ऐसा ब्रोकरेज फाइंड करना जहाँ पे ब्रोकरेज काफ़ी कम हो, तो वो आप फाइंड कर सकते हैं Zerodha, Upstox और एंजल, इन तीनों जगहों पे आपको ब्रोकरेज काफ़ी कम लगेगा। अगर आपको इन तीनों ब्रोकरेज में किसी में भी Demat account खोलना है तो आपके सहूलियत के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके आप इन तीनों में Demat account खोल सकते हो, जहां पे आपको ब्रोकरेज काफ़ी कम लगेगा। अगर आप 5 पॉइंट का ही प्रॉफिट लेते हो तो इन तीनों ब्रोकरेज में आपको यहाँ से भी लगभग 2 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा, लगभग आपका 2.5 से 2 पॉइंट वहाँ पे जाता है। तो इस ट्रेड को हम छोड़ देते हैं, अभी भी हम ओवरऑल 10 पॉइंट के प्रॉफिट में हैं। और अगर आपका Demat account Zerodha, Upstox या एंजल में तो आप ओवरऑल यहाँ पे एक्चुअल में लगभग 13 पॉइंट के प्रॉफिट में रहोगे।
तो यहाँ पे हम 10 पॉइंट का ही प्रॉफिट काउंट करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का Demat account Zerodha Upstox या एंजल में नहीं होगा, तो उन लोगों को ओवरऑल 10 पॉइंट का ही प्रॉफिट मिलेगा, उन लोगों को ब्रोकरेज चार्ज ज़्यादा पे करना पड़ जाएगा। तो जिनका Demat account है वो आप यहाँ पे 13 पॉइंट का प्रॉफिट कैलकुलेट कर सकते हैं, जिनका अलग है वो 10 पॉइंट के ले सकते हैं, इसलिए हम ओवरऑल 10 पॉइंट का प्रॉफिट ही कैलकुलेट करें, यानी मिनिमम प्रॉफिट कैलकुलेट कर रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे हम एक और बाई पोजीशंस लेंगे, यानी हमने 17,645 के लेवल पे पोजीशंस अपना एग्जिट किया था और यहाँ पे हम एक बाई पोजीशंस भी लेंगे, यानी हमारा एक और कॉल एक्टिव है बाई साइड की तरफ, वो है 17,645 के लेवल पे। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा रहा है और ये जो लोएस्ट पॉइंट होगा इसको हम as a stop loss use करेंगे। तो स्टॉप लॉस हमारा हमेशा स्ट्रिक्ट होना चाहिए, स्टॉप लॉस से हम कोई समझौता नहीं करेंगे। तो स्टॉप लॉस हमने रखा, अब हम पोजीशंस को एग्जिट कब करेंगे, आइदर जब रेड कैंडल फॉर्म होगा तो, नहीं तो जब हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा तो। तो यहाँ पे हम वापस से आपसे कुछ मिनटों बाद मिलते हैं जब आइदर ये स्टॉप लॉस को हिट करेगा या नहीं तो ऊपर में जाके कहीं पे भी रेड कैंडल फॉर्म करता है। तो ध्यान रखना बाइंग लेवल हमारा 17,645 का। यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा है आपका 10:15 AM और यहाँ पे रेड कैंडल बनना स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे अपना पोजीशन हम एग्जिट करेंगे 17,675 के लेवल पे पोजीशंस हम अपना यहाँ पे एग्जिट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने जो बाई किया था वो 17,645 के लेवल पे बाई किया था, यानी यहाँ पे मुझे जो मिला वो 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। देखिए एक ट्रेड मुझे 30 पॉइंट का प्रॉफिट दे दिया और इससे पहले हम ऑलरेडी 10 पॉइंट के प्रॉफिट में थे, ऑलरेडी मुझे यहाँ पे 40 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। और इसमें हम ब्रोकरेज को एक्सक्लूड कर दिए क्योंकि जो हमें 5 पॉइंट का प्रॉफिट मिला था उसको हमने सारे ट्रेड के ब्रोकरेज के लिए छोड़ दिया। अगर आपका Demat account डिस्काउंट ब्रोकरेज में, जो कि Zerodha Upstox और एंजल अभी इंडिया का टॉप 3 ब्रोकरेज हाउस में काउंट किया जाता है। मैं आपको बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको डिस्काउंट ब्रोकरेज के ऊपर जाना है क्योंकि वहाँ पे ब्रोकरेज कम लगता है और scalping trading में ये भी बहुत ज़रूरी है कि आपको ब्रोकरेज चार्ज कम पे करना, क्योंकि यहाँ पे आप मल्टीपल ट्रेड लेते हो। तो इस ट्रेड में मुझे 40 पॉइंट का प्रॉफिट मिला और यहाँ पे रेड कैंडल फॉर्म हुआ है। तो रेड कैंडल फॉर्म होने के साथ साथ यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना एक और सेल पोजीशंस लेंगे, यानी यहाँ पे हम 17,675 के लेवल पे पोजीशंस एग्जिट किए और यहाँ पे हम क्या करेंगे, फ्रेश एक सेल पोजीशंस भी लेंगे। तो यहाँ पे हम एक फ्रेश सेल पोजीशंस ले लिए और ऑलरेडी देख सकते हैं हमारा अभी 40 पॉइंट्स के प्रॉफिट में है। उसके बाद हम वापस से आपसे कुछ टाइम बाद मिलते हैं जब आइदर ही हमारा स्टॉप लॉस हिट करेगा या फिर टारगेट प्राइस हिट करेगा। स्टॉप लॉस देख लीजिए, जो ये रेड कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट है वो हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा। तो इसको हम as a stop loss trade करेंगे और जब हम एग्जिट कब लेंगे, आइदर स्टॉप लॉस हिट करेगा या नहीं तो जब अगला ग्रीन कैंडल फॉर्म होगा। तो ये स्ट्रेटजी काफ़ी सिंपल है, आपको बाई करना है, कैंडल का कलर सेम है तो आपको कंटिन्यू रखना है, जैसे कैंडल का कलर चेंज होता है तो आपको एग्जिट होना और वापस से दूसरा फ्रेश कॉल इनिशिएट करना है। तो यहाँ पे आपको सेलिंग लेवल याद करना है, 17,675 पे हमने सेल किया था, ये आपको ध्यान रखना है ताकि जब नीचे जाएगा तो प्रॉफिट कैलकुलेशन में हमें आसानी होगी।
और ये मैं आपको लाइव मार्केट में बता रहा हूँ, लाइव चार्ट में बता रहा हूँ, ताकि आपको सीखने में आसानी हो। यहाँ पे मुझे कैंडलस्टिक के बिहेवियर के ऊपर कोई फोकस नहीं करना, सिर्फ स्ट्रेटजी के ऊपर फोकस करना और स्ट्रेटजी में क्या है, कैंडल के कलर के ऊपर हमें जाना है। तो ये सिंपल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है और ये आप कर सकते हो अगर आप पूरे मार्केट में एक्टिव रहोगे तो। अगर आप पूरे मार्केट में एक्टिव नहीं रहते हो तो फिर ये स्ट्रेटजी आपके लिए नहीं है, आपको पूरा मार्केट our देना पड़ेगा तब जाके आप इससे प्रॉफिट कमा सकते हो। देखिए मार्केट को हमने सेल किया था, मार्केट ऑलरेडी नीचे आया, तो हम आपसे कुछ मिनटों बाद मिलते हैं जब ये इधर नीचे में ग्रीन कैंडल फॉर्म करे या फिर ऊपर जाके हमारा स्टॉप लॉस हिट करे। अब देखिए यहाँ पे हमारा टाइम हो रहा है टेन थर्टी के करीब और यहाँ पे आपका ग्रीन कैंडल फॉर्म करना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। यानी यहाँ पे जो हमने सेल किया था ऑलरेडी आपको बताया था seventeen thousand six seventy five के लेवल पे सेल किया था और यहाँ पे हम जो बाई करेंगे वो seventeen thousand six twenty five के लेवल पे बाई करेंगे। यानी यहाँ पे मुझे जो प्रॉफिट होगा वो फिफ्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा। देख सकते हैं जब हमें प्रॉफिट मिल रहा तो लंबा लंबा प्रॉफिट मिल रहा और यहाँ पे हम सिंपल सा स्ट्रेटजी यूज़ करें। रेड कैंडल था तो हम अपने अपने सेल ट्रेड को कंटिन्यू किया था, जैसे ग्रीन कैंडल बना सेल ट्रेड को हटा दिए। तो ऑलरेडी पहले से मुझे कितना प्रॉफिट था, फोर्टी पॉइंट का प्रॉफिट था और यहाँ पे फिफ्टी प्लस फोर्टी मेरा अब यहाँ पे ओवरऑल नाइन्टी पॉइंट का प्रॉफिट हो गया। लेकिन यहाँ पे हमने मल्टीपल ट्रेड लिया तो लास्ट में जाके हम थोड़ा बहुत ब्रोकरेज का पार्ट भी हटाएंगे, लेकिन अभी हम कैलकुलेट करें और हमने यहाँ पे ऑलरेडी फाइव पॉइंट हटा दिया है। और यहाँ पे हमने अपना पोजीशंस हटाया था seventeen thousand six twenty five के लेवल पे और इसके साथ हम एक और पोजीशंस लेंगे। क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। यहाँ पे हमने निफ्टी को बाई किया है seventeen thousand six twenty five के लेवल पे। तो इसके बेसिस पे ऑप्शंस में ट्रेड करना नुकसानदायक होगा। इसके बेसिस पे आप निफ्टी और स्टॉक्स के फ्यूचर में ही ट्रेड कर सकते हो, नहीं तो आप चाहो तो इंट्राडे में अपना ट्रेड सेटअप ले सकते हो। तो यहाँ पे आपने देखा कि हमने मल्टीपल ट्रेड सेटअप लिया और ओवरऑल अभी तक नाइन्टी पॉइंट के प्रॉफिट में है। और मार्केट का सिचुएशन देखिए वोलेटाइल है, कभी मार्केट ऊपर जा रहा कभी नीचे जा रहा, मार्केट का डायरेक्शन सिंगल नहीं है, ये ट्रेंडिंग मार्केट नहीं है, रेंज बाउंड मार्केट है। और रेंज बाउंड मार्केट में भी हम कैसे स्कैल्पिंग के बेसिस पे प्रॉफिट कमा रहे हैं। और जब आपका इससे पहले देखिए कल का मार्केट ट्रेंडिंग मार्केट था, इस तरह के ट्रेंडिंग मार्केट में आपको कितना लंबा लंबा पॉइंट मिलता है, उस तरह का मार्केट आज नहीं है। आज डिफिकल्ट सिचुएशन है scalping trading को लेके। फिर भी यहाँ पे हमें ओवरऑल अभी तक नाइन्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया। और देख सकते हैं ये सारा कुछ आपका लाइव मार्केट में चल रहा है, यहाँ पे आप अपना टाइम भी देख सकते हो। तो चलिए यहाँ पे हमने अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर लिया, seventeen thousand six twenty five के लेवल बाई किया। यहाँ पे हम हटाएंगे कब, जब हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा, यानी ये जो ग्रीन कैंडल इसके लोएस्ट पॉइंट को टच करेगा, या नहीं तो ऊपर में रेड कैंडल फॉर्म होगा तब। तो वापस से कुछ मिनटों बाद मिलते हैं जब हमारा इधर स्टॉप लॉस हिट हो या फिर टारगेट प्राइस हिट हो। अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा है आपका टेन थर्टी फाइव ए एम और यहाँ पे रेड कैंडल बनना स्टार्ट हो गया, यानी यहाँ पे हमने बाई किया था seventeen thousand six twenty five के लेवल पे और यहाँ पे हम सेल करेंगे seventeen thousand six thirty five के लेवल पे, यानी लास्ट ट्रेड से भी हमें टेन पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। तो ओवरऑल मुझे Ten plus ninety, hundred point का यहाँ पे ओवरऑल मुझे प्रॉफिट मिला है scalping trading के बेसिस पे, वो भी रेंज बाउंड मार्केट में। और जब आपका मार्केट ट्रेंडिंग रहेगा तो आपको और ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कंडीशंस बताया था कि ये स्ट्रेटजी कब फॉलो करना, ट्रेंडिंग मार्केट में फॉलो करना, यानी जब आपका मार्केट कोई भी ट्रेंड में रहे, चाहे वो अप ट्रेंड में रहे या फिर डाउन ट्रेंड में रहे। जैसे आप कल का ही मार्केट देख सकते हो, आपका एक डाउन ट्रेंड मार्केट था और इस ट्रेंड में अगर आपने किसी भी लेवल पे चले यहाँ पे सेल किया जाता तो आपको ईजिली सिंगल ट्रेड में 50 से 100 पॉइंट यानी आसानी से मिल जाता। उसके बाद आपको थोड़ा बहुत बाइंग साइड की तरफ नुकसान हुआ होता, वो छोटा सा नुकसान होता, लेकिन यहाँ पे जो प्रॉफिट मिलता लंबा लंबा प्रॉफिट मिलता। आपने लाइव मार्केट में ही देख लिया कि कैसे मुझे लंबा लंबा प्रॉफिट मिला और नुकसान हुआ भी है तो छोटा सा नुकसान हुआ है। और यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी मुझे 10 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया, जबकि मार्केट ने अपना डायरेक्शन चेंज किया था। तो इस तरीके से आप scalping trading strategy के बेसिस पे लाइव मार्केट में ट्रेड ले सकते हो। बस जो मैंने आपको 6 कंडीशन बताए थे वो सारे कंडीशंस याद रखना है कि आपको यहाँ पे एक स्ट्रिक्ट एग्जिट स्ट्रेटजी होना चाहिए, दूसरा कि ट्रेंडिंग मार्केट होना चाहिए। दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी है। ये दो कंडीशन सेटिस्फाई करेगा तभी हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज ट्रेड आपको नहीं लेना, क्योंकि अगर मार्केट आपका परफेक्टली रेंज बाउंड है, कभी-कभी निफ्टी होता है 50 पॉइंट के बीच में मूव करता है, तो वैसे कंडीशंस पे आपको प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, आपका हर एक ट्रेड नुकसान में ही जाएगा और ब्रोकरेज चार्ज आपको ऊपर से जाएगा। और वापस से एक और चीज़ जो आपको ध्यान देना, ब्रोकरेज चार्ज के ऊपर जाना है। अगर आप ये ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज़ करना चाह रहे हैं तो आपको उस ब्रोकरेज फॉर्म से निकलना पड़ेगा जहां पे आपको ब्रोकरेज चार्ज ज़्यादा लग रहा है। आपको डिस्काउंट ब्रोकर में जाना पड़ेगा और मैंने ऑलरेडी बता दिया कि यहाँ पे आपके पास 3 डिस्काउंट ब्रोकर का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो आपको बेहतर लगता है। मैं किसी को प्रेफर नहीं करूँगा, आपके लिए जो भी बेहतरीन है वहाँ पर आप जाके अपना Demat account ओपन कर सकते हो। तो अगर आपको Demat account ओपन करने में कुछ भी डाउट या कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नहीं तो आप हमें कॉल भी कर सकते हो। सो that's all friends, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये scalping trading strategy वाला वीडियो पसंद आया होगा और वो भी हमने लाइव मार्केट में आपको बताया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हमें इंकरेजमेंट मिले और इस तरह के हम और भी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपके लिए लाते रहें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और कंटेंट के साथ। जय हिंद।